हेलो दोस्तों, Mithila Zone में आप सभी का स्वागत है। आखिरकार खत्म हुआ डीआरएम का दरभंगा फारबिसगंज रेल लाइन पर आज का निरीक्षण। दोस्तों, जैसे कि मैंने आप सभी को अपने पिछले वीडियो में दिखाया था सरायगढ़ जंक्शन का वीडियो कि वहां पर जो है डीआरएम समस्तीपुर पहुंचे हैं निरीक्षण करने के लिए, और आज के दिन जो है पूरा दरभंगा से फारबिसगंज रेल लाइन का वो निरीक्षण करेंगे। साथ ही साथ जो है वो आज महरेल रेलवे स्टेशन पर भी गए। और दोस्तों, आज के निरीक्षण में जो है क्या क्या हुआ, कौन कौन सी वीडियो है मैंने बनाई है, आप सभी को जो है अभी सब कुछ दिखाने वाला हूं। तो पूरा वीडियो आप सभी जरूर देखेगा और चैनल पे नए हैं तो ऐसी ही और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप सभी के लिए जो है इतनी मेहनत से जो है ये वीडियो बनाते हैं। तो अभी आपसे देखते हो कि ये सरायगढ़ से जो है ट्रेन खुली है, करीब तीन बजकर अंठावन मिनट पर खुली थी। और अभी ये वीडियो देख रहे हो, जो Forbesganj पहुँचने का वीडियो है। Forbesganj पहुँची है ट्रेन करीब जो है साढ़े सात बजे के आसपास। समझ सकते हो कि उसको Forbesganj जाने में जो है पूरा अंधेरा हो गया। और वैसे आजकल का मौसम इस प्रकार का होता है कि छः बजे के बाद जो है अंधकार हो जाता है, यानी कि जब ये ट्रेन Narpatganj पहुंची थी उसी टाइम जो है बिल्कुल अंधेरा हो चुका था। और अभी ये वीडियो देख रहे हो कि Forbesganj पहुंचने वाला है, तब जो है बिल्कुल शाम के साढ़े सात बज गए। तो दोस्तों, आखिर इस निरीक्षण में क्या हुआ? तो निरीक्षण का जो शेड्यूल था वो सुबह दस बजे था कि समस्तीपुर से निकलने वाले हैं, और अभी जो देखिए साढ़े सात बजे जो है पहुंच गए हैं Forbesganj. तो निरीक्षण तो संपूर्ण हुआ। ये वीडियो है सरायगढ़ का, जहां देख सकते हो आप लोग की डीआरएम के लिए जो है कितनी भीड़ लगी हुई थी, पूरी स्पेशल टीम सब आई थी। अब जो है जानते हैं कि क्या डीआरएम का फैसला होगा कि क्या इस रेल लाइन पर जो है ट्रेन चलना चाहिए या नहीं। दोस्तों, मैं आप सभी को जो है कोई भी झूठा बयान नहीं दूंगा कि ट्रेन इस तारीख से चलेगा, इस महीने से चलेगा, इस दिन से चलेगा। जो भी मैंने सुना है डीआरएम के मुंह से, मैं आप सभी को जो है वही सब बताने वाला हूं। तो जब वो डीआरएम जो है सरायगढ़ में आए थे तो उनसे जो है यही सवाल पूछा गया कि सब ये सर ये सहरसा फारबिसगंज रेल लाइन पर जो है ट्रेन का प्रचालन कब होगा? तो उन्होंने साफ साफ बोल दिया कि अभी जो है हमें निरीक्षण करने दीजिए, उसके बाद देखते हैं। तो दोस्तों यही बोला उन्होंने और मैं आपको यही बता रहा हूँ, मैं आप सभी को कुछ नहीं बोलने वाला हूँ झूठ, जो उन्होंने बताया वही सब वीडियो दिखा रहा हूँ। और देखिए जो जब निरीक्षण करते टाइम जो है वो सामने डीआरएम है हमारे, और ये वीडियो है सरायगढ़ का। जब सरायगढ़ में जो है पूरा निरीक्षण किया था, वो आसपास की जगहों को घूमा था। उसके बाद जो है सरायगढ़ में जो है करीब वो तीस से चालीस मिनट रुकते हैं और उसके बाद जो है सरायगढ़ से रवाना होते हैं। और उसके बाद जो है जब ये ट्रेन सरायगढ़ से खुली तो डीआरएम जो है राघोपुर में जाकर रुके। तो राघोपुर में जो उनसे काफ़ी लोगों ने जो है यही सवाल किया कि सर सहरसा से फारबिसगंज के बीच कब ट्रेन चलेगी? तो वहाँ जो उन्होंने पुल पर भी जो है सवाल उठाए कि अभी जो है पुल कमज़ोर है। लेकिन दोस्तों देखना ये है कि अब क्या डीआरएम का मन होता है कि क्या सही में वो ट्रेन को जो है चलाएंगे। वैसे दोस्तों मेरा मानना ये है कि अभी अगर ट्रेन ना भी चले लेकिन ट्रेन को जो है एक्सटेंड जरूर करना चाहिए।
जो ट्रेन अभी जो है सहरसा से लेकर ललितग्राम तक चलती है उसको जो है जल्द से जल्द फारबिसगंज तक एक्सटेंड करना चाहिए और जो ट्रेन जो है दरभंगा से झंझारपुर के बीच में चलती है उसको जो है फारबिसगंज तक एक्सटेंड करना चाहिए। हालांकि दानापुर जोगबनी की अभी बात ना ही करे तो उसमें ही अच्छा है, क्योंकि दानापुर जोगबनी और सहरसा जोगबनी चलने का कोई भी उम्मीद नहीं है इस रेल लाइन पर फिलहाल, जब तक पुलों का जो है निर्माण ठीक से नहीं हो जाता है। डीआरएम को भी पुल देखकर जो है आश्चर्य जरूर लगा होगा कि इतना खराब स्थिति पुल का जो है कैसे है इस रेल लाइन पर, और जल्द से जल्द जो है पुल बनना चाहिए। तो इस तरह से जो है कुछ आज का जो है निरीक्षण संपूर्ण हुआ और अब जो है डीआरएम वापस जो है समस्तीपुर की तरफ लौट जाएंगे। चलिए दोस्तों, मिलता हूं आपसे बहुत जल्द हमारे एक और नए वीडियो पे एक और नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय मिथिला।